बॉड़िभूट की दिस्को डांसर कहे जनी वाली मि्थुन चकरोर्ती ने अपने 40 साल के करियर में 352 से अधिक फिल्मों में काम किया मिथुन चकरोर्ती के ऊपर कई किताबे भी बन चुकी है जो मिथुन चकरोर्ती की महानता का पखान करती है और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं मिथुन चक्रवति की वो खुबसूरत अबनेतरी जिसे आप सब ने काफी पसंद किया 90 के दसक की मसूर अबनेतरी सिल्पा सिरोडकर के बाले में आपको बताते कि सिल्पा सिरोडकर ने महज 20 साल की उम्र में अपना करियर सुरू कर लिया था साइद ने अपने विरासत में मिली थी उनकी मा गंगु भाई मराठी फिल्मों की मसूर अबनेतरी रही हैं इसके अलावा दादी मीनाक्षी सिरोडकर भी फिल्मों में काम कर चुकी हैं सिल्पा को सिनेमा जगता और टीवे में मिला कर 30 साल हो चुकी हैं इतने अर्से लंबे में उनकी लुक में काफी वर्यवर्तन आया यहां तक कि एक ज़लक देखने में उन्हें पहचानना भी मुस्किल हो सकता है 1989 में सिल्पा ने फिल्म भरष्टा सार से अपने फिल्मी करियर की सुरुगात की थी इसमें उनकी अपोजिर मिथुन चकरोरती थे सिल्पा को पहचान मिली वर्ष 1990 में आये फिल्म कृष्ण कंधया से जिसमें इनके साथ अनिल कपूर दिखाई दिये थे सिल्पा ने अपने फिल्मी करियर में कई बड़े अपने इताओं के साथ काम किया सिल्पा की कई फिल्मे कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई फिल्मों के फ्लॉप होने की चलते सिल्पा का करियर भी उचाईयों तक नहीं पहुँच पाया करियर को आगे बड़ता ना देख सिल्पा ने 2000 में UK बेस्ट बैंकर अपरेस रंजी से साधी कर ले साधी की बाद सिल्पा लंडन में ही रहने लगी सिल्पा की एक बेटी है साधी की बाद सिल्पा बारूत फिल्म में नजर आई थी फिल्मों के बाद सिल्पा ने 2013 में टीवी का रुक किया इतने लंबे वक्त में सिल्पा सिरोटकर के लुक में काफी परवर्तन आया जो की तस्वीरों में साफ नजरा रहा है